तो Ben10 की सीरीज में हमें काफ़ी सारे डिफरेंट कैटेगरी के एलियंस देखने को मिले थे, जिनके पास डिफरेंट एबिलिटी थी। लेकिन आज हम बात करने वाले Ben10 के ऐसे कैरेक्टर के बारे में, जिनके पास इलेक्ट्रिक पावर थी। और यहाँ पे हम टोटल फाइव एलियंस के बारे में बात करने वाले और देखने वाले कि ऐसे Ben10 के कौन से एलियन है, जिनके पास इलेक्ट्रिक पावर थी और ये सारे एलियन कितने ज़्यादा पावरफुल है। तो अगर आप लोग भी इनके बारे में जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए जल्दी से आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नंबर फाइव पे जो करेक्टर है वो कोई और नहीं बल्कि वशोक है, जो कि हमें first time Ben10 classic में ही देखने को मिल गया था। हालाँकि Ben10 कभी भी Ben10 क्लासिक में इस एलियन की बॉडी में ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ था, लेकिन इसकी जो फ़र्स्ट अपीयरेंस है वो हमें Ben10 क्लासिक में ही देखने को मिल गई थी, जहाँ पे गाइस बैन और उसकी टीम को वशोक ने काफ़ी ज़्यादा परेशान किया था। लेकिन उसके बाद बैन की जो ओमनिट्रिक्स है उसमें वशोक का डीएनए आ गया था, लेकिन उसके बाद भी बैन जो वशोक की बॉडी में कभी भी ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ, क्योंकि बैन को उसके बारे में नहीं पता था कि बैन की जो ओमनिट्रिक्स है उसमें वशोक का डीएनए भी है। लेकिन ये ऑफिशियली कंफर्म है कि उस टाइम पे बैन की वॉच में वशोक का डीएनए था, लेकिन बैन ने कभी भी उसका यूज़ नहीं किया। वशोक के पास हमें इलेक्ट्रिक पावर देखने को मिलती है, ये इलेक्ट्रिसिटी में ट्रेवल कर सकता है और ये Ben10 की सीरीज़ का एक काफ़ी पावरफुल करेक्टर है और ये जितने चाहे उतने ज़्यादा अपने क्लोन क्रिएट कर सकता है, कुछ ही सेकंडों में अपने हज़ारों क्लोन क्रिएट कर सकता है और ये चीज़ हमें Ben10 की सीरीज़ में बताई गई है। नंबर फोर पे जो करेक्टर है वो कोई और नहीं बल्कि Ben10 का एलियन फ्रैंकन स्ट्राइक है, जो कि गाइस हमें first time Ben10 classic में देखने को मिला था, डॉक्टर विक्टर को हराने के बाद मिला था। और गाइस Ben10 जो है डॉक्टर विक्टर की वजह से इस एलियन की बॉडी में ट्रांसफॉर्म हो पाया था। इसके पास हमें इलेक्ट्रिक पावर देखने को मिलती है और इसकी पूरी बॉडी मैग्नेटिक थी, यानी कि अगर ये चाहे तो मैग्नेटिक पावर का भी यूज़ कर सकता था। और Ben10 की सीरीज़ में हमें दिखाया गया था कि ये काफ़ी इंटेलिजेंट करेक्टर भी है, अगर Ben10 इसकी इंटेलिजेंसी का यूज़ करे तो। इसके अलावा अगर ये चाहे तो अपनी पावर को इंक्रीज करके पोर्टल क्रिएट कर सकता है, जिससे एक जगह से दूसरी जगह पे इजिली ट्रेवल किया जा सकता है। नंबर थ्री पे जो करेक्टर है वो कोई और नहीं बल्कि एम्फीबियन है, जो कि हमें first time Ben 10 ultimate alien series में देखने को मिला था। इस एलियन की पूरी बॉडी एक जेलीफिश के जैसी थी। एग्रेगर ने जिन पाँच एलियंस को पकड़ा था उन पाँच एलियन में बैन को इस एलियन का डीएनए मिला था और अल्टीमेट एलियंस में बैन जो इसकी बॉडी में काफ़ी बार ट्रांसफॉर्म हुआ था और Ben10 omniverse में भी बैन ने इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया था। इस एलियन के पास हमें इलेक्ट्रिक पावर देखने को मिली है, प्लस ये किसी के भी माइंड को रीड कर सकता है। हालाँकि काफ़ी सारे फैंस ये बात नहीं जानते कि इस एलियन के पास माइंड रीडिंग की भी पावर है, लेकिन ये चीज़ ऑफिशियली हमें Ben10 ultimate alien series में ही दिखा दी गई थी, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने नोटिस नहीं किया था। इसके अलावा अगर एम्फीबियन चाहे तो काफ़ी तेज़ी से ट्रेवल कर सकता है इलेक्ट्रिसिटी की वायर्स में, और ये चीज़ भी हमें Ben10 omniverse में दिखाई गई थी और ये इजिली ओमनिट्रिक्स के अंदर भी जा सकता है। नंबर टू पे जो करेक्टर है वो कोई और नहीं बल्कि Ben10 का सोक स्क्वेच है, जो कि गाइस हमें first time Ben 10 ultimate alien series में देखने को मिला था। अब काफ़ी सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज होने वाले हैं जिन्होंने Ben10 की सीरीज़ को कंप्लीट देखा है, क्योंकि उनको लगता था कि ben10 का जो सोक स्क्वेच है वो दरअसल ben10 omniverse सीरीज़ में अनलॉक हुआ था, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ben10 ultimatealien series में बेन जब जनरेटर रेक्स के यूनिवर्स में गया था, वहाँ पे गाइस सोक स्क्वेच का डीएनए अनलॉक हो गया था, वो भी अल्टीमेट रिक्स में। लेकिन बेन ने अल्टीमेट एलियंस में सिर्फ़ इसका एक ही बार यूज़ किया था। अपने यूनिवर्स में वापस आ जाने के बाद बेन ने कभी भी सोक स्क्वेच का डीएनए यूज़ नहीं किया। इसकी बॉडी की बात करें तो इसकी पूरी बॉडी एक एलियन येटी के जैसी है और गाइस इसके पास इलेक्ट्रिक पावर है जिनका यूज़ करके ये काफ़ी पावरफुल अटैक कर सकता है। और ben10 के यूनिवर्स में बैन का सबसे पावरफुल इलेक्ट्रिक टाइप एलियन यही है, क्योंकि गाइस क्योंकि ben10 का ये एलियन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकता है और ये चीज़ हमें ben10 की सीरीज़ में देखने को भी मिली थी। ये काफ़ी पावरफुल इलेक्ट्रिक पंच कर सकता है और इसके जो ओपोनेंट है वो लगभग इसके सामने नहीं टिक सकते। नंबर वन की बात करें तो यहाँ पे फीडबैक इसकी पूरी स्टोरी के बारे में तो ben10 का हर एक फ़ैन जानता है, क्योंकि ये ben10 का फेवरेट एलियन था जिसकी वजह से मारा भी गया था। लेकिन ben10 omniverse में ये अपना रिटर्न करता है और हमें देखने को मिलता है कि इसके पास इलेक्ट्रिक पावर है, जिसका यूज़ करके ये इलेक्ट्रिक अटैक कर सकता है और ये अनलिमिटेड एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है। एनर्जी चाहे किसी भी तरह की हो, ये इजिली जो है उस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है और इलेक्ट्रिक एनर्जी के तौर पर रिलीज़ कर सकता है। और ben10 omniverse में तो इसका पावर लेवल हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला था कि इसने बिग बैंग तक को रोक लिया था, जिससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि फीडबैक कितनी ज़्यादा एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है। तो ये थे ben10 के टॉप फाइव ऐसे एलियन जो कि गाइस ben10 के इलेक्ट्रिक टाइप एलियंस हैं। इन पाँच एलियंस के अलावा अगर बेन के पास ऐसा कोई एलियन है जिसके पास इलेक्ट्रिक पावर है तो आप लोग नीचे मेंशन करके मुझे बता देना। इसके अलावा अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मैं मिलूँगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफ़ी ज़्यादा औसम है, एक बार चेकआउट कर लेना।